आप लोग office जाते होंगे या फिर अपना daily का काम करते होंगे जो भी documents का काम आपका रहता है ऐसा कुछ काम होता है जो कि आपको रोज-रोज करना होता है रोज वही same जीज आपको दोराना होता है तो अगर इस तरीके का आपका कोई काम है जो कि आपको हर रोज देली के बेशिस पर करना होता है तो सोचिए अगर ये काम आपका automate हो जाए यानि कि automatically होता रहे जब भी आप चाहें तब एक ही command के बलबूते पर तो कितना अच्छा होगा तो ऐसा ही कुछ है हमारे पास जो कि इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं MS Excel का एक macro function है जो कि खुबसूरत function है जिसके बारे में हम आज जानने वाले हैं तो दोस्तों इसके जरीए आप क्या कर सकते हैं आपका जो भी काम है documents का आप कर रहे हैं उसको आप automate कर सकते हैं दोस्तों जब भी चाहें एक ही click के command पर आप उसको automate कर सकते हैं तो खुद बेखुद आपको जो चाहिए वो हो जाएगा चलिए बात कर लेते हैं इस खुबसूरत function के बारे में जो कि आपके बहुत सारे interviews में और computer skill test में पूछा जाता है वीडियो को अच्छे से देखिए और जरूर से comment करके बताइए कैसा लगा आपको ये खुबसूरत function तो चलिए start करते हैं वीडियो को अगर आप चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर से कर दीजिए और bell बटन को भी प्रेस कर दीजिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और like जरूर से कर दीजिए दोस्तों अगर आपको इस तरीके का content चाहिए तो चलिए start करते हैं वीडियो को तो चलिए अब हम आ जाते हैं अपने computer screen पर तो यहां पर आप देख सकते हैं एक letter आपको नज़र आ रहा है friends जैसे कि यहां पर यह जो letter है welcome letter है अगर किसी को भी यह letter मीरे को भेजना है तो यह common letter है दोस्तों जो की सभी को भेजना होता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे चैनल के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है और कुछ जानकारी दीन हुई है, तो यह जो letter है, यह letter को हमेशा मुझे लिखना होता है और मुझे देना होता है, तो यह काम क्यों ना मैं एक ही बार कर लूँ और इसको automate कर दिया जाए ताकि जब भी हमें इसको ज़रुत परे send करने का किसी को, तो हम easily macro function के help से एक छोटा सा command प्रेस करेंगे और उसके तहत यह automatic type हो जाएगा और चला जाएगा दोस्तों, तो यह काम को easily करने के लिए, एक ही step में करने के लिए, हम यहाँ पर सीखने वाले है macro function का use, तो चली जान लेते है, macro function, macro tab जो है, वो actually है कहाँ पर, तो यहाँ पर मैं यह content है, इसको copy कर लेता हूँ, ताकि यह content को हम जब macro बनाएंगे, तो उसको एक बार हमको बस type करना होगा, तो type करने के बाद यह चीज़े हम automate कर लेंगे, तो अभी चलते हैं, एक और नए document page पर, control and press कर दे खेते हैं, तो आपका एक नए document open हो जाएगा, यहाँ पर आपको दुबारा से जाना है, view के tab में, और यहाँ पर macros मिल जायेगा, macros के tab में, आपको यहाँ पर जाना है record macro के tab में, जैसे ही record macro के tab में आप लोग जाएंगे, तो आपके सामने यह dialog box open हो जाएगा, तो यहाँ जो steps हम use कर रहे हैं, यह steps को आप ध्यान से देखिए दोस्तों, क्योंकि एक skill test में यह पूछा जा चुका है, कि macros जब आप record करते हैं, या macros जब आप use करते हैं, तो उसमें second step कौन सा होता है, इस तरीके का questions भी पूछा जा रहा है, तो पहले हमको यहाँ पर macro का एक नाम दे करने के बाद, आपको यहाँ पर keyboard का option पर जाना है, आपको दिख रहा है, keyboard में आपको उसका एक shortcut key specify करना है, जो key press करते ही, वो macro आपका automatically काम करने लगेगा, तो keyboard के option में आपको जाना है, और keyboard के option में जाते ही, यह आपका customize keyboard का option खुल जाएगा, और यहाँ पर आपको क्या कर सकता है, जैसे control shift w मैंने प्रेस किया, तो यह already लिख रहा है, currently assigned to word underline, तो word को underline करने के लिए यह shortcut की है, तो आप यह use नहीं कर सकते है, control alt w में प्रेस करते हैं, यह दोस्तों allowed है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, unassigned, इसका मतलब है, यह जो shortcut की है, हम use कर सकते है, तो alt control w, यह आपको याद रख लेना है, shortcut की जब भी आप प्रेस करेंगे, तो आपका यह वाला macro, जो welcome नाम से हमने save किया है, यह आपका run हो जाएगा, अब हम प्रेस कर देंगे assign पर, और इसको कर देंगे close, अब हमारा क्या हो गया, already macro recording start हो चुका है, तो यहाँ पर आपका नज करसर के नीचे नजर आ रहा होगा, एक cassette का symbol, तो जैसे आपको cassette का symbol नजर आता है, इस तरीके से, इसका मतलब आपको यह पता चल जाना चाहिए, कि macro recording शुरू हो चुका है, तो अब हमने जो content copy किया था, वो content हम यहाँ पे paste कर देते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यह जो content है, यह paste हो चुका है, यह पूरा content हमको macro में record करना है, तो हमने यह लिख दिया, अब हम जाते हैं, दोबारा macro के option पर, और macro के option पर जाकर हम इसको कर देते हैं, stop recording, तो दोस्तों यह successfully आपका macro record हो गया है, अब हम चलते हैं, एक नया document खुलते हैं, जो macro हमने record किया था वो macro को अभी हम तो run करना है, तो कैसे हम run करेंगे दोस्तों, simple है, आप बस जो shortcut की आपने specify किया था, उसको आप प्रेस कीजिए, alt, control, w, तो जैसे ही alt, control, w प्रेस करेंगे, जहां पर आपका cursor है, वहीं से आपका क्या होगा, macro run हो जाएगा, आपको करके दिखाता हूँ, आपको यह दोबारा type करने की जरुवत नहीं है दोस्तों, अब इसी सेम चीज को हम यहां से भी करके दिखाते हैं, जैसे हमने यहां पर enter दे दिया नीचे, हम next page में आ जाते हैं दोस्तों, अगले page में जैसे ही हम आते हैं, यहां पर cursor रख देते हैं, और अभी हम जाते हैं, macro के tab में, view macro, और यहां पर view macros पर आप जा सकते हैं, जैसे view macros पर जाते हैं, आपका यहां पर welcome 1 नजर आ रहा है, तो यहां पर run की पर जैसे ही प्रेस करेंगे, तो यह run हो जाएगा, तो जैसे ही आप alt f8 प्रेस करेंगे अपने keyboard से, तो आपको यह dialogue box open हो जाएगा, और यह इसी तरीके से हम MS PowerPoint और MS Excel में भी macro का use कर सकते हैं, आपको अगर यह content पसंद आ रहा है, और इस तरीके का content और आपको चाहिए, तो बिल्कुल comment section में comment करके बता दीजिए, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share कर दीजिए, और एक like ज़रूर से कर दीजिए दोस्तों अगर आप channel पर नए हैं, तो subscribe करके bell button को ज़रूर से on कर दीजिए, इसी तरीके के content आपको मिलते रहेंगे, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए, जैहिन, जैभार